हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए।
अक्सर यह तो आप सबने सुना ही होगा कि जब इंसान के पास पैसा और पावर आता है तो उस इंसान के अंदर घमंड भी आ जाता है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि इनके घमंड की वजह से उनके पारिवारिक रिश्ते और दोस्ती दोनों में ही दरार आना शुरू हो जाता है। इन लोगों को ऐसा लगना शुरू हो जाता है कि यह लोग दुनिया के सबसे महान इंसान हैं और बाकी लोग इनसे पानी कम है। इन लोगों में घमंड के साथ इतनी अकड़ आ जाती है कि यह लोग दूसरों से बात करने की तमीज तक भूल जाते हैं। ऐसे में यह चीजें आगे चलकर इनके लिए नुकसानदेह भी हो जाता है। आज हम आपको ऐसी ही कुछ राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके जातक जानकर या फिर अनजाने में ही घमंडी हो जाते हैं। यदि आपकी भी राशि इन लोगों में से एक है तो आपके लिए हमारी यह राय है कि आप अपना रवैया बदल लें, नहीं आगे चलकर आपको नुकसान हो सकता है। सभी लोगों को एक समान सम्मान देना चाहिए। इन राशियों के लोग होते हैं सबसे ज्यादा घमंडी। मेष राशि के लोगों को हमेशा ये गलतफहमी रहती है कि वो अपने आसपास मौजूद सभी लोगों से बेहतर हैं। ये कभी भी दूसरों की सलाह लेना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि इन्हें इस बात का घमंड होता है कि मैं हमेशा सही होता हूं और मुझे दूसरे लोगों से ज्यादा पता है। इस बात के चलते कई बार ये लोगों की बुराई भी मोल ले लेते हैं। हालांकि ये लोग अपने घमंड का शो ऑफ सार्वजनिक रूप से नहीं करते हैं बल्कि उसे अपने मन के अंदर ही दबाए रखते हैं। वृश्चिक राशि के लोग आमतौर पर तो सामान्य होते हैं, लेकिन जब इनके पास पैसा, प्रसिद्धि या कोई पावर आता है तो इनका व्यवहार तुरंत बदल जाता है। पैसा और प्रसिद्धि इन लोगों के सर चढ़ जाती है, जिसके चलते ये समाज और दोस्तों के बीच अकड़ के रहने लगते हैं। इनके इस व्यवहार की वजह से कई लोग इनसे बातचीत करना बंद या कम कर देते हैं। हालांकि इन लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं होता है कि पैसा आने पर ये पहले से ज्यादा घमंडी हो गए हैं। मीन राशि के लोग हमेशा अकड़ कर रहना पसंद करते हैं। इनके पास पैसा और प्रसिद्धि कम हो या ज्यादा, इससे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये हमेशा खुद दूसरों से बेहतर मानते हैं और अपनी लाइफ अपने हिसाब से जीना पसंद करते हैं। ये लोग मुंहफट होते हैं और अपनी अकड़ दिखाने के चक्कर में कई बार कटु वचन भी बोल जाते हैं।